त्रिप्पनलाग की करदार महिला को सरदार जबरन उठाकर थाने ले आए बले ही सिरकार महिला को सरुक्षा देने के लाग दावे करती है लेकिन जमीनी सच्चाई इसको बिल्कुल उलट है क्योंकि दबंगो के होसले इतने बुलंद है कि वैं लोग महिलाओं को पिड़न त बठाकर अपने साथ थाने ले आए और दबंगो ने महिलाओं को पुलिस को सौप दिया जब मीडिया नहीं महिला से बात करना चाही तो आपको थाने कैसे लेकर आए हैं तो पुलिस ने महिला से बात करने नहीं दिया और महिलाओं को आनन फानन में अंदर कमरे में ले जाक बठा दिया और मीडिया के सवालों से पल्ला जारते हुए कहा अगर आपको जानकारी करनी है तो हमारे अधिकारों से बात करें इस गटना के बारे में सीयो सिविल लाइन से बात की तो उनका कहना है कि महिला ने बड़ी रखम उदाहर दे रखी है जिसकी शिकायत पुरारती द्वारा थाने में दी गई है आप लोगों ने बताया कि महिला को ठाकर कुछ लोग थाने ले आए हैं उस पर भी जाच की जाएगी और कारवाई की बात क्यों द्वारा कही गई है मुरदबाद यूपी से परवे संसारी की रिपोर्ट कि अब पुलिस के ओपर यह जिम्मदारी बनती है कि इन लोगों से भी पूछे कि इन्होंने कानून को हाथ में क्यों लिया वीडियो जले क्यों शर्मा के साथ परिश्टम की न्यूज एटिन ग्रादबाद कि अब ।ो नन्यूदंकि अबें, ग्रादब यहीं है कि एंद स्ट्टम की रवे सलें लिए इन सम्दफ़ल शचर्क्षा जएंग कि इन संद्टम की पूछे जएंग १११११११११११ rebellion आपको कहां से ले जाए है? पताईए आप आप बताईए ना? रहा है? मैला और उसके नावालिक बच्चे को उस लोगों ने पैसे के नेदेद के विवात में हरसे लागार पुलिस को दिया है मैला कहना है कि वो मिलनवियार में की और उसे जवरन लागे दिया गया है तो क्या आपकी जानकारी में हो और क्या इसके कारवाई की जाएगी? इस तरह का मामला संग्यान में आया है कि थाना सिविल लाइम ने एक विक्ति ने एक मैला के उपर 53 लाग रुपे लेने का आरूप लगाया है और इस समंद में मैला के साथ थाने पे आया था इस से प्रातना पत्र को जो उसने दिया था उसकी जाच के लिए दे दिया गया है उसकी जाच की जा रही है और इसी के आधार पर आगे कारवाई होगी इस तरह के अगर कोई इसमें सबूत मिलता है या कोई इस तरह की चीज़ होती है तो उसी के आदार पर कारवाई की जाए